हम क्या करते हैं अब इसका जेनेसिस में बताता हूं पूरी कैलकुलेशन नहीं करूंगा बट स्टार्टिंग पॉइंट यह होता है कि एक y1 गिविन होता है a1 sin omega t ठीक है एक y2 दूसरी वेव है a2 sin omega t plus 5 इनमें phase difference 5 है फिर हम इनको combine करते हैं तो y net is equal to y1 plus y2 इसको हम जब यह a1 sin omega t plus a2 sin omega t plus 5 लिखते हैं तो कुछ finally result जो आता है वो कुछ ऐसा होता है sum r into sin omega t plus theta ठीक है where r is the resultant wave generate हुई इन दोनों को मिला करके superposition से उसका amplitude और वो r हमें कैसे मिलता है under root a1 square plus a2 square plus 2a1 a2 cos 5 ठीक है यहां पर दोको दो अलग अंगिल्स है एक theta अंगिल है और एक 5 अंगिल है ठीक है theta अलग है theta क्या है हमारे resultant wave का phase difference बता रहा है from y1 y1 अगर हम reference लें तो उसके comparison में कितना phase difference है वो theta बता रहा है ठीक है यह theta usually बहुत important नहीं होता है जब तक कि तुमसे यह equation ना पूछी जाए तब तक यह theta जरूत नहीं पड़ती है और usually हमें equation पूछी नहीं जाती है हमसे पुछा आता है resultant intensity के बारे में resultant intensity is resultant amplitude से आता है ठीक है जो resultant intensity i net होता है यह जो i net हमने उपर formula लिखाया i net का वो इस r का square होता है के proportional होता है ठीक है i net is proportional to r square तो i net is equal to हो जाएगा r square तुम रखोगे अगर constant हम ले लें proportionality का k और r square रखोगे तो a1 square प्लस a2 square प्लस 2 a1 a2 cos phi हो गया और उसमें तुम फिर उसमें तुम a1 square को i1 लिख दोगे k a1 square को i1 लिख दोगे k a2 square को i2 रख दोगे तो finally हमें यह formula मिलता है ठीक है i net वाला तो यह genesis होई अब इस इसमें जो हमने जो result यह use किया कि r ऐसे आया इसको find करने का तुमने ac chapter में phasor diagram पढ़ा है phasor diagram में ऐसा ही तो होता है कि sinusoidal terms होते हैं कई सारे ठीक है तुम्हें sinusoidal terms को add करना होता है तो हम phasor diagram से add कर लेते हैं वो technique यहां भी लगा सकते हैं ठीक है तो मैं अब तुमको direct उस technique पर ले जा रहा हूँ तो जिसमें कि हम resultant are direct using this vector result जो vector addition के results हैं उनका direct करेंगे use ठीक है तो अब यह बताओ क्या तुमको याद है कि दो अगर equal length के दो vector होते हैं तो उनका जो resultant आता है R वो R अगर हम theta रखें उनके बीच का यह theta angle between the two vectors है तो उससे R कितना आता है अगर theta हम 0 रखते हैं तो R कितना होता है बताओ 0 मतलब parallel दुनों को parallel add कर रहे हैं 2A 2A होता है ठीक है अच्छा जब R 2A हो गया तो जो intensity होगी i net वो i net क्या होगी 4i 4i में i define करना पड़ेगा what is i तो suppose हमें a के proportional जो हमारी यह a है उनके corresponding जो intensities है वो i naught i naught है ठीक है इनकी corresponding intensity is i naught i naught है तो जब resultant 2A amplitude हो गया तो square करो गया तो 4a square हो जाएगा और 4a square का मतलब हो गया a square को तो i naught लिख दो ठीक है proportionality है तो 4 i naught कर दिया हमने तो i net जो है वो 4 times individual intensity हो गया यहां तक समझ में आए सबको और इसको मैं i max कह दूँ तो कोई बात तो नहीं है थीटा equal to zero पर हमें i max मिलता है ठीक है अच्छा जरा symbol में हम लोग क्योंकि phase difference यहां पर यूज करेंगे तो मैं theta नहीं 5 लिख दे रहा हूँ otherwise थोड़ा confusion हो सकता है this angle is 5 ठीक है 5 की value 0 है तो maximum intensity मिलती है 4 i naught लिख दिया ठीक है फिर अगला हम देखो phi 0 के बाद क्या होता है 30 degree 30 degree अगर रखते हो तो तुम्हें क्या मिलता है तुम कौन साफ चीज यूज कर रहे हो तुम यह यूज कर रहे हो r is equals to तुम यह वाला यूज कर रहे हो r is equals to under root a1 square plus a2 square plus 2a1 a2 cos phi इसमें मैंने assume कर लिया है कि a1 and a2 equal है तो मैं 1 और 2 symbol हटा दे रहा हूँ ठीक है 1 और 2 symbol हटा देंगे तो क्या बनेगा सब a square a square हो गया तो 2a square यहाँ पर 2a square यह 2a square plus 2a square जब वो सब लोग है तो यह finally क्या आता है 2a into cos square 5 by 2 आता है even 4a not आता है क्या 4a करके देख लेते हैं चलो under root 2a square plus 2a square cos 5 ठीक है 2a square तुमारा common हुआ 1 plus cos 5 और 1 plus cos 5 क्या होता है 2 cos square 5 by 2 तो 2 2 से 4 हो गया 4 से बाहरा आगा 2 हो गया a हो गया और cos 5 by 2 ठीक है यह हमारा r हो गया अब इसमें तुम 5 की बली हो अगर 30 रख दोगे तो 30 by 2 तो 15 हो जाएगा तो रहने दो cos 15 हमें तोड़ा difficult होगा निकालना तो हम 0 के बाद लेते हैं 60 degree 60 degree बताओ r क्या होगा यहां पर 5 की जाएगा 60 रख दिया तो रूट 3 है और रूट 3 है और रूट 3 है पर intensity क्या हो जाएगी 3 i not हो जाएगी और वो i max के terms में क्या हो जाएगी 3 by 4 i max हो जाएगी ठीक है फिर 60 degree के आगे अगला कौन होगा 90 degree ले ले लेते हैं 60 के पाद 90 आज़ा बीच में 45 भी ले सकते थे क्या 45 में हमारा अच्छा रहता क्या नहीं 45 भाई 2 थोड़ा सा difficulty ratio होता जो easy ratio होते हैं वही ज्यादा तर पुछे आते हैं तो next आगे 90 degree पर बोलो या 90 रख दोगे तो आर क्या आएगा रूट टूए अच्छा थोड़ा सा हम लोग common sense है जो डाग्राम से भी देख सकते हैं कि यह a है यह a है तो इनका जो resultant आएगा वो रूट टूए होगा ठीक है तो इससे तुमको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा सीधे तुम रूट टूए रख दिया intensity बता दो इसका square कर दो के तो क्या हो जाएगी रूट टू का टू और एका square आई नॉट ठीक है विचिज आई मेक्स के दम्स में क्या है यह आई मेक्स के टू है ठीक है हाफ है आई मेक्स का फिर 90 के आगे आता है 120 डिग्री 120 डिग्री पर बताओ क्या होता है दो सेम लेंथ के वेक्टर वन ट्वेंट पर बही ए होता है ठीक है यहनी intensity क्या हो गई आई नॉट हो गई जो की आई मेक्स का क्या है वन भाई फोर है ठीक है और 180 पर क्या हो जाएगा जीरो जीरो आई आई क्या हो गया आई नॉट भी आई नेट भी जीरो हो गया ठीक है जीरो ठीक 270 पर क्या होगा 270 पर क्या होगा जीरो जीरो क्यों नहीं स्वरी दो 2 है, स्वरी स्वरी 270 सर माइनस माइनगा न हो तुम्हें अल्टीमिटली तो स्क्वार करना है ना हमें तो इंटेंसिटी से मतलब है इंटेंसिटी हम स्क्वार करेंगे क्या होगा 2 I0 which is Imax by 2 जीरो वाली कंडिशन रिपीट हो गई 4 I0 Imax अब इनमें सबसे इंपोर्टेंट कौन से है जो जादतर कुछे आते हैं तो उसके लिए जीरो वाला तो common sense ही है तो जीरो को मैं टिक नहीं लगा रहा हूँ वैसे इंपोर्टेंट वो भी है जीरो वाला भी ठीक है यह लगा दूँ चलो लिख देता है यह 60 वाला 3x4, 90, 120 और उनमें भी 120 is very very important ठीक है और 90 पर भी लगा दता हूँ ठीक है 180 मिनिमा है वो तो तुम्हें पता ही है पाई जब phase difference पाई होता है तो मिनिमा 00 होता है ठीक है तो 180 वाला बस वो जैसे 0 है 90 और 120 तो बहुत frequently repeat होते है 60 degree भी यूज हो सकता है ठीक है 90 और 120 ही याद करने वाली चीज हो गई ठीक तो अब याद रहेगा अगर बुला जाए कि intensity maximum intensity की half हो गई तो कितना phase difference रहेगा 90 degree 90 degree ठीक है जो कि I max का तो half है लेकिन individual intensity का double है ठीक है तो अब यह understanding के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं यह note कर लिया है note कर लिया है put a1 equal to a2 is equal to a तब हमने यह simplify किया और यह result मिला ठीक है तो यह special condition हमने यूज़ करी है और अगर a1 equal to a2 नहीं हो तो तुम r का जो general formula है वो यूज़ करो या तुम अगर जिसे 90 degree angle है diagram मना लो जादा easy है ठीक है पैथेगरस लगाने के लिए vectors का addition के लिए right angle triangle बन जाएगा ठीक है बाकी चीज़ों में तो formula का use करना पड़ेगा चलो आगे बढ़े आप यह understanding हो गई कि हम दो waves हैं उनकी intensity is individual ratio दिये हो तो हम वहां से amplitude ratio पे जाएंगे amplitude को vector की तरह treat करेंगे मैं जो बोल रहा हूँ लिखवा दूँ यह चीज़ i1, i2 are given find i net i1, i2 से हम क्या निकालेंगे i1, i2 से हम a1, i2 निकालेंगे उसके बाद फिर add vectorily add a1 and a2 vectorily to get r, ठीक है r से हमें i net मिल जाएगा ठीक, अच्छा यह हो गया basic चीज़ अब हम आते हैं दूतरा एक जो इस वाले question में जो अभी मैंने तुमें दिखाया भी matching the column उसमें एक चीज़ यूज़ हो रही है कि अगर कोई एक thin film हम लगा देते हैं किसी के सामने किसी slit के सामने तो यह कितना part difference create करती है तो यह mu minus 1 into t create करती है इस question में तुमने देखा हो कि mu minus 1 into t की value दे रखी है कहीं lambda by 2, lambda by 4 इस तरह से ठीक है तो यह इतना part difference create कर रही है part difference से तुम phase difference निकालोगे तो part difference अगर lambda के terms में given है तो phase difference के लिए हम lambda को 2 pi रख देते हैं ठीक है lambda को हटा के 2 pi कर दो फिर solve कर लो तो lambda by 2 का मतलब pi हो गया 3 lambda by 4 है तो इसका मतलब हो गया 3 by 4 into 2 pi ठीक है तो 3 by 2 pi हो गया 270 degree ठीक तो यह सारी बात है समझ में आ गई तो अब हम उस question पर जाते हैं और फिर देखते हैं कि अब यह कितना जल्दी जल्दी हो जाएगा तो देखो तो तुमने अगर सारे option पढ़ रखे हैं अगर तुमने सारे option पढ़ रखे हैं तो तुमको यह पता होगा कि यह क्या पूछ रहे हैं यह पूछ रहे हैं एक तो part difference के बारे में ठीक है यह delta delta और फिर उसके बाद intensity at p1 intensity at p2 and intensity at p0 ठीक है इन चीजों के बारे में बात हो रही है तो हम एक-एक case a, b, c, d को one by one लेते हैं और इन सारी चीजों को discuss कर लेते हैं उस particular situation में तो पहले वाले case में a में कोई sheet यूज नहीं होई है s1, s2 slit के सामने कुछ नहीं रखा है ठीक है और p1 के लिए part difference कितना दिया रखा है इनोंने lambda by 4 ठीक है p1 पर दोनों का part difference p2, p0 पर तो 0 है क्योंकि दोनों का equal path length है लेकिन p1 के लिए lambda by 4 है और p2 के लिए lambda by 3 है lambda by 4 का मतलब phase difference कितना हुआ lambda by 4 से 5 कितना हैगा pi by 2 90 degree वाला case हो गया और p2 बर lambda by 3 से क्या हो गया 2 pi by 3 120 degree वाला case हो गया और 90 degree वाला case हो गया ठीक है क्या दोनों i1 और i2 या a1 और a2 equal हैं इसमें intensity is equal है क्या yes question में कुछ mention है या mention नहीं होगा तो भी हम equally मानेंगे i1 और i2 के बारे में कुछ sheet लगा करके कुछ कम होगे intensity ऐसा कुछ है क्या i think ऐसा नहीं है अगर हम reduce करेंगे तो कुछ न कुछ उसमें दिया रहेगा हो चीज ठीक है तो ऐसा कुछ है नहीं तो 90 एंड 120 डिग्री वाला तुझरा याद करो 90 वाले में r क्या आता है root 2a root 2a तो i क्या हो जाता है i net क्या हो जाता है 2 i not हो जाता है i max upon 2 i max upon 2 हो जाता है ठीक है i not individual component का double और i max by 2 और 2 pi by 3 वाले में जरा बता हो r क्या हो जाता है r a के को जाता है और i net किसके को जाता है i not and i max by 4 ठीक है तो इतना तुमने देखते ही कर लिया यह हमारी पहले से चीजें त्यार है सब लोग comfortable है yes sir और वासू, अनिशा, are you comfortable? दुरूवी, रितिक समझ में आ रहे है अनिशा, राजरिता, रितिक, दुरूवी ओके, चलो, तो yes sir हाँ, चलो, ठीक है तो हम लोग अब इसको apply करते है यह सारी information और फटा-फट question होंगे तो तो, हाँ P not के लिए part difference कितना होगा? 0 ठीक है, यह delta, delta क्या चीज़ है delta part difference है, I think delta क्या है, कि phase difference है symbol, delta phase difference, हाँ phase difference लिखा है phase difference है, तो phase difference P not पे 0 P1 पर phase difference अभी हमने 90 देखा था और P2 पर phase difference हमने अभी 2 pi by 3 देखा था ठीक है, यहनि कि 120 degree तो ऐसा तो यहाँ पर कोई part difference 0 वाला option हमारा दिख रहा है delta P not 0 yes, तो yes, तो a के लिए P हो जाएगा ठीक है, a के लिए हो गया, P अच्छा, a के लिए Q सही है क्या कि P1 पर part difference 0 है, no ठीक है, intensity at P1 0 है क्या यह तो maxima होगी, जब part difference 0 है तो intensity तो maxima होगी, तो यह नहीं है S, intensity at P not is greater than I P1 P not पे, yes, यह true है तो S हो गया, और intensity P2 की greater होगी P1 से, no sir intensity हमने यहां I max by 2, I max by 4 लिख रखा है या 2 I not, I not उपर लिख रखा है ठीक है न, उपर तो यहाँ पर हमारी intensity P2 की smaller है क्योंकि only I not आई है P2 की ठीक है, P1 की हमारी 2 I not आई थी तो यह भी wrong हो गया तो A के लिए only Ps हो गया अब B पर आजाओ B में S1 पर एक लग गया है एक sheet और उस sheet की thickness कितनी तरह किया है वो ऐसे adjustable है, adjust किया है कि lambda by 4 is part difference ठीक है, lambda by 4 is part phase difference कितना introduce हो जाएगा 90 degree का lambda को तुम 2 pi रख दोगे 2 pi upon 4 pi by 2 हो गया तो इस sheet की वज़े से 90 degree का part difference हा गया pi by 2 का, ठीक है अच्छा, अब यह बताओ कि हम जब P0 पर जाएँगे P0 पर तो किसको जाद, कि कौन डिले से पहुचेगा S2 वाला S2 वाला delay से पहुचेगा तो S2 वाला क्या होगा, उसका phase behind पीछे रह जाएगा, lag करेगा ठीक है, S1 will lead by pi by 2 तो पहला option बताओ P, delta 8, P0 is 0 correct है क्या सरा में कैसे पता लगा कि S2 लेट से पहुचेगा क्योंकि वहाँ पर हमने sheet लग दी है S2 पर sheet में वो delay हो जाएगा वो extra path length create कर देगा sheet के अंदर light d में travel करेगी vacuum या air में fast करती है तो S2 से निकलने देवाली रेको slow pace में उस sheet को cross करना है तो वो delay हो जाएगा ठीक है अच्छा तो अब part difference at p0 0 तो नहीं रह गया phase difference at p0 0 तो नहीं रह गया तो p तो नहीं होगा option q पर आजाओ delta p1 at 0 p1 पर 0 होगा क्या हाँ yes sir ओके यहाँ पर S2 से पर एक्स्ट्रा चलना पड़ा S2 वाले को πाई बाई टू का डिले हुआ था देखो just path length देखो तो हम already देख चुके हैं कि कितना path में कितना difference था पाई बाई टू का phase difference आ रहा था P1 S1 से P1 जाने में अगर हम पहले वाले option को देख रहे थे तो हम 90 degree का phase difference था तो उससाब से S1 delay हो रहा था पाई बाई बाई टू से और यहां S2 भी पाई बाई टू से delay हो गया तो दोनों के delay exactly दूसरे को cancel कर रहे हैं यानि कि P1 पर दोनों same phase में पहुचेंगे तो yes Q correct है B के लिए B के लिए Q correct हो गया किसी को कुछ पूछना है इसमें S2 से चलने वाले को sheet में cross करना है तो पाई बाई टू का वो delay हो गया और S1 को extra चलना है क्योंकि उसको उपर की तरफ जाना है P0 से उपर तो उसको भी पाई बाई टू का delay हो गया तो दोनों के delay exactly cancel out हो गया next क्यों हो गया अब आर की बात करते है intensity at P1 will be 0 वा तो maxima होगा है ना P1 पे तो maxima हा रहा है क्योंकि phase difference 0 है तो यह wrong हो गयार S P0 की intensity greater है no P1 की greater होगी क्योंकि P1 हमारा maxima हा रहा है ठीक है इसी तरह से T भी रॉंग हो गया IP1 less बोल रहा है P1 पे तो maximum intensity होगी तो इसका only Q हो गया C पर आजाओ C का तुम लोग करोगी खुद से जड़ा खुद से करो C का lambda by 2 दे रखा है यहां पे lambda by 2 का मतलब 180 degree का एक phase difference ला रहा है मुझे 5 net बताओ कि कितना होगा 5 net at P1 P2 and P0 एक का हम करते हैं यहां पे एक हम जो है जड़ा 5 लिखते हैं 5 due to sheet फिर हम लिखेंगे 5 due to geometrical path और फिर हम 5 लिखेंगे net ठीक है P1 के लिए P0 के लिए P2 के लिए ऐसे एक table बना रहे हम ठीक है तो बताओ P2 पर sheet की वेसे कितना extra चलना बढ़ रहा है extra चलने वाले को हम positive से लेंगे S2 को extra चलना पढ़ेगा न P2 पर पहुचने में कितना phase difference आ रहा है sheet की वेसे P2 पर lambda by 2 180 degree P1 पर कितना आ रहा है sheet तो वही है पाई आएगा यह तो fixed fixed चीज है पाई रहेगा पाई रहेगा P0 पर भी sheet की वेसे तो तीनों पॉइंट पर same ही रहेगा ठीक है इसमें S2 डिले हो रहा है S2 बहाइंड हो रहा है जब G पर जो geometrical path है actual जो path length है उसमें S2 से चलने वाले को बताओ P2 पर कितना extra चलना पड़ा था P2 पर हमने उपर देखा था 2 pi by 3 lambda sorry sir angle के terms में lambda के terms में फिर P1 पर कितना चलना पड़ा था pi by 2 pi by 2 और P0 पर geometrically 0 था साथ में पहुँच रहे थे ठीक है अब 5 net बता दो 5 net कितना आएगा 180 and 120 60 degree आएगा 60 degree कितना होता है pi by 3 ठीक है और P1 पर कितना path difference pi by 2 यहाँ पर कितना pi अब i net बता तो जड़ा i net क्या पहुचेगा pi by 3 पर pi by 3 पर i not के terms में कितना था 30 degree वाले में i not के terms में दोखो जड़ा table 60 degree में कितना है root 3a से 3i not आया है ठीक तो यहाँ कितना है 3i not है और pi by 2 वाले में कितना है 2i not है और pi वाले में कितना है 0 है अब बतादो जल्दी से अब कौन कौन सा option करेक्ट है c के सामने जल्दी से बताओ तरेक्ट लास्ट वाला है अच्छा अच्छा page difference है ही तो और तो कहीं होगा नहीं फिर page difference 0 तो only TR है इसमें हाँ सर ठीक है अब लास्ट डीवलप पूरी तरह से अच्छा पूर से घ्ब लास्ट पूरी भूरी top भीपा और lives है अच्छा पुल रविज़ फिर प्सराउ नहीं pap भीवलपा इस दे में एस और टे टोन अभी मैंने सुच नहीं जड़ा तुम लोग अपना बता हो यस सर एस और टी एस और टी कह रहे हो चाँ और कोई अच्छा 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 बताओ फाई शीट के वैसे क्या है पाट डिफरेंस फेज डिफरेंस 3π2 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 सब में 3π2 और R भी होगा फिर मतलब S2 और R जी जी जेमेटरिकल पाट डिफरेंस क्या क्या है वो हरबार भाही रहेंगे 2π3, π2 और 0 ठीक है अब 3π2 होगे 270 या वैसे LCM लेके कर लो जाओ तो 9-4 यानि 5 5π6 ठीक है, 150 degree है यह, this is 150 degree, ठीक है, फिर 3 pi by 2 minus pi by 2, pi हो गया, और यह 3 pi by 2 हो गया, ठीक है, अब इंटेंस्टी तुम्हों ने निकाले इसकी, i0 के टर्म्स में उताद हो जारा, 5 pi by 6, i0 के टर्म्स में क्या होगा, 180 minus 30, cos 180 minus 30 क्या होगा, r is equal to under root 2a square plus 2a square, cos phi by, यहाँ पे cos phi, cos phi is 150 degree, 180 minus 30 degree, cos 180 minus 30 हो जाएगा, minus cos 30, minus cos 30 हो जाएगा, root 3 by 2, minus root 3 by 2, 2 minus root 3, तो यह कुछ, मतलब कुछ वैसे standard form में नहीं आ रहा है, root 2 upon root 2, 2 minus root 3 का under root into a, intensity i net निकालोगे तो square करोगे तो 2 minus root 3 into i0, यह आ रहा है, 2 minus i root 3, point 3 i0 क्या सपस आएगा, फिर अगला, p1 पर, pi से क्या होता है, 0 जाता है, और, 3 by 2, 270 वैला, root 2, 2 i0 हो जाता है, ठीक है, अब देखो कितना, वो result हमें याद है, तो calculation fast है, बस एक, यह point 3 i0 वाला थोड़ा लंबा पड़ा, तो अब क्या करना है, चेक करो, p0 पे phase difference 0, no, और, d की बात चल रहे हैं, तो p0 पर phase difference 0 चला गया, डेल्टा, p1 पर part difference 0, yes, डेल्टा तुमारा, q हो गया, नहीं, अच्छा, p1 पर, यह कौन सा phase difference की बात कर रहे हैं, geometrical, सार, total की बात कर रहे हैं, total की बात कर रहे हैं, yes, तो total में तुमारा, डेल्टा, p1, 0, अच्छा, नहीं, p1 पर, नहीं, कहाँ 0 है, अच्छा, नहीं, वो मैंने intensity 0 देख ली थी, वो 0 नहीं है, तो q नहीं होगा, ठीक है, हाँ, तो q नहीं होगा, r intensity at p1, 0, yes, r हो गया, अच्छा, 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 पूरी तरह से समझ में आया, येस, सर, च्छा, तो, इसमें कितने marks मिलेंगे, ये 8 marks का question है, ठीक है, a part 2 marks, b 2, अगर तुमने, अगर suppose तुमने a सही किया, तो a में plus 2 मिल जाएंगे, ठीक है, b, c, d, चाहिए तुमने गलत करे हों, सही करे हों, उससे इस plus 2 पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, तो ये independent हमारे हर एक independent है, कभी-कभी इसमें negative marking रहती है, कभी नहीं रहती है, ठीक है, तो plus 2 अगर negative है, तो minus 1, अगर a wrong किया, तो a में minus 1 हो जाएगा, लेकिन उससे b और c और d, के उस पे फर्क नहीं पड़ेगा, marking पर, ठीक है, तो इस question में बहुत सारे, छोटे-छोटे से concept यूज हो रहे थे, ठीक है, एक question में कुछ ऐसा नहीं था, कोई individual part ऐसा नहीं था, जो तुमको नहीं आता हो, बहुत अगर तुमें individual part में problem हो, तो पूछ लो, एक बार, किसी चीज में नहीं आया हो, समझ में तो, अब ये बताओ, किसी ने board की त्यारी कर रही हो, ये question कर सकता है कि नहीं, simply NCRT पढ़के, तो क्योंवाली ये sheet वाला concept जो है, थोड़ा सा नहीं होगा, बाकि तो सारे चीजें पता ही है, अच्छा, अब तुम लोगो थोड़े सा मैं theory करा दूँ, जो हमें interference में extra करनी है, जो कि CBSC में नहीं करी होगी, तो interference के जो हमने situation देखी है, जादा तर हमने केवल YDSC की देखी है, तीक है, उसके अलावा कुछ और भी standard होते हैं, setup, जिनका की variation कुछ भी exam में पूछा जाज़कता है, और पूछा गया है पहले, ठीक है, तो वो जो setups हैं, उनको हम discuss कर लेते हैं, उनमें सबसे एक important है, interference through thin film, interference, इसमें हम चलो, पहले मैं नाम लिख देता हूँ, क्या-क्या हम लोग करेंगे, thin film, loyal mirror, एक में जलोろ loyal की spelling देखे, loyal mirror और और भी एडी, परीजमेंट और फ्रेजनल प्रिजमे तिन वेज और नुटन्स रिंग ठीक है चलो तो पहला हम थिन फिल्म से शुरू करते है अच्छा एक मिट पहले एक जरा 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 चीज तुमनों को याद है क्लास 11 में तुमने लास चैप्टर वेव पढ़ा था उसमें अगर कोई वेव रिफ्लेक्ट होती थी तो उसमें फेज डिफरेंस पाई का इंट्रड्यूस हो जाता था लेगन हमेशा नहीं होता अगर एक श्ट्रिंग में ऐसे तुमने वेव इंसिडेंट कराई है और यहां पर अगर रिजिदेंट है तो क्या होता था रिजिदेंट से रिफलेक्शन में फेज डिफरेंस पाई आता था कि नहीं आता था रिफलेक्टेड वेव में रिफलेक्शन भाई रिजिदेंट है या डेंसर मीडियम हो और डेंसर मीडियम तो उसमें फेज डिफरेंस पाई का lm2 थीफरेंसे में बात करेंगे तो का फेज डिफरेंस आता है और वाई अगर लूज अंड है कुछ ऐसा होता था कि यहाँ पर यह ऐसे एक ring पड़ी होती थी और वो free end होता था, ठीक है, तो by free end और rarer medium तो कोई phase difference नहीं आएगा, direction पुलट जाएगा, बट phase difference नहीं आएगा, ठीक है, तो यह बात याद रहेगी, इसका हम use करेंगे, part difference के terms में अगर करना हो, हलेगी है, part difference, ऐसा geometrical part difference नहीं आ रहा है, बट phase difference के equivalent part difference तो lambda कहतो होगे, lambda by 2 कहतो होगे, पाई के लिए 0 वाले में 0, ठीक है, चलो हम thin film की बात करते है, thin film में क्या होता है, मैं यह बताओ, मैं time save करने के लिए derivation ना करा हूँ, या तुम लोग को derivation की curiosity है, थोड़ा सा उसमें जो है, पाँच मिनिट लगेगा derivation कराने में, तो कराना चाहिए नहीं कराना चाहिए, मैं सिधर result बता दूँ, करा और चाहिए, okay okay अब यहाँ पर देखो हमारी इंसिरेंट रहे थी यह रिफ्लेक्टिड रहे है इसको मैं आरल बोल देता हूँ यह रिफ्लेक्टिड रहे है इसको आर एफ बोल देता हूँ ठीक है अच्छा रिफ्राक्टिड डीक्टिड में तो बहुत कुछ हो गया है अभी ज़रा देखो हूं इन्सिरेंट रहें यह क्या है यह थिन फिल्म आफ लिक्विड यहाँ पर लिकविड है लिकुड का ले लो रिफ्रैक्टिड एंड्रेक्स म्यू ठीक है तो प्लूपध पर partial reflection हो गया partial reflection हो गया कुछ पार्ड 282 कोईर वरकुंट जो यहां से reflect हुआ और फिर reflect हुआ यह जो दोनों rays हैं इन में एक definite phase relationship होगा यानी phase difference constant होगा ठीक है इसको मैं ज़रा symbol जो है कुछ और दे दता हूँ इसको ray number 1 और 2 बोल देता हूँ ठीक है ray 1 और ray 2 तो जो हमें observer कहां पर है observer यहां पर है ठीक है this is the eye observer तो observer की eyes में जो कुछ जो observe होगा जो pattern वो 1 और 2 का super position होगा ठीक है अब यहां पर अगर मानलो हमारा incident angle of incidence आई है ठीक angle of अचा इसकी thickness दे रखी है refractive index तो दिया ही है साथ में thickness टी भी दे रखी है यहां पर यह angle R है ठीक मैं काम कर रहा हूँ यहां पर एक normal डाल रहा हूँ जो हमारी यह parallel जो one and two rays है उन पर normal डाल रहा हूँ ठीक है normal तो इस normal के बाद जो distance चला जाएगा वो distance तो same चला जाएगा तो जो part difference है वो एक तो यहां पर है और इस रे को इतना extra चलना पड़ा ठीक है अगर मान लो यह यहां पर मैं नाम दे रहा हूँ A, B और एक मैंने इधर perpendicular डाला हुआ है C इसको मैं E ले लेता हूँ यहां पर C ले लेता हूँ और यहां पर हम point ले लेते हैं D ठीक है तो ray one और ray two का जो part difference हाएगा वो क्या होगा तो ray two को कितना चलना पड़ा काफी extra चलना पड़ा तो पहले तो मैं ray two की बात करता हूँ A, B प्लस B, E, C इतना इसको extra चलना पड़ा जबकि ray one को कितना extra चलना पड़ा A, D चलना पड़ा ठीक है लेकिन इसमें यह part difference में एक mistake है बता सकते हो क्या mistake है ray two को जो चलना पड़ा है A, B, B, E, C वो medium mu में चलना पड़ा है medium mu में तुमारा जो optical path length होती है वो mu times होती है ठीक है यह होगा part difference mu times this minus ad अच्छा आप एक चीज़ और देको यहाँ पर angles में relate कर रहा हूँ angle अगर यह i है तो यह होगा तुमारा यह भी i होगा यहाँ 90 minus i हो जाएगा तो यह angle i हो जाएगा ठीक है इधर r है यह angle r है तो यह 90 minus r होगा और यहाँ पर r हो जाएगा ठीक है तो अब यह triangle अगर तुम देखो कि ad की value ad is ac into sin i and ec is equals to ac into sin r is it okay ad और ec की value यानि की ad upon ec लिखेंगे तो sin i upon sin r हो जाएगा which is equals to mu यानि की ad is equals to mu ec ठीक है तो यह क्या हो गया यह हो गया mu ab plus b mu ec minus ad is equals to 0 ठीक इतना हो गया समझ में आ गया अब मैं यह construction कर रहा हूँ a point जो है न उपर उतना नीचे मैं a dash समझ लो कि उसकी एक तरस है अगर यहाँ पर mirror होता तो image कह सकते हो a dash ठीक है mirror है नहीं बट मैंने triangle एक triangle a b और यहाँ पर होकर हम लिख दें m triangle a b m का congruent triangle इदर बना दिया है a dash b m क्या किया मैंने a m के equal ma dash extend किया और फिर a dash से b को meet करा दिया ठीक तो मैं यह कह सकता हूँ क्या कि a b जो length है by construction a b equal to a dash b congruent triangle है तो मुझे a b plus b लिखना था उसको मैं a dash e लिख सकता हूँ a b plus b को a dash e लिख सकते है mu times a dash e ठीक है a dash e लिख दिया इसको अब triangle देखो triangle देखो हमने चांस्ट्रक्शन जरा मैं लिख दूँ यहां पर construction क्या किया हमने extend am to a dash such that am is equal to a dash m ठीक है and connect to join a dash b ठीक है now a dash e की value तुम लिख सकते हो किसके terms में a dash e की value तुम a a e के terms में लिखे हैं हमें finally ticket terms में पहुचना है ठीक है तो मैं a dash e को लिख रहा हूँ a a dash cos r a a dash cos r लिख सकते हैं this triangle ठीक है यहां पर angle r है तो यह वाला भी angle r हो गया ठीक है तो a dash cos r तो mu into a dash what is a dash a dash तो तुमारा twice of t है न यह आ गया तो part difference आ गया 2 mu t cos r this was the जो हमें प्रूव करना था अगर तुम derivation नहीं बोलते हैं तो मैं बस इतना लिख देता कि part difference इस जो ray 1 and 2 है उनमें 2 mu t cos r है ठीक है जिसको नहीं समझ मैं हो तो उसको पूरा derivation करनी जुरूवत नहीं है 2 mu t cos r लेकिन इस derivation में एक बात पता लगी कि surface 1 पर जहां refraction हो रहा है यहां पर दोखो यहां पर air है यहां पर liquid है यहां पर air है ठीक अच्छा ऐसा भी हो सकता है यहां पर दो variation हो सकते हैं air भी हो सकती है नीचे liquid के part में और further कोई solid भी हो सकता है ठीक है तो अब depend करेगा कि हमारा यह bottom में किस तरह का medium है जो bottom reflection है वहाँ pi का phase reversal हो रहा है कि नहीं हो रहा है ठीक है first surface पर reflection में pi का phase reversal होगा वो तो हमेशा ही होना है क्योंकि air से liquid में आ रहा है लेकिन b point पर reflection जहां पर हो रहा है b point पर वहाँ पर reflection में pi का हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है question के according देखना पड़ेगा ठीक है एक और चीज़ हमने जो diagram लिया है उसमें हमने i angle दिखाया r angle दिखाया अगर question में i की या r की value नहीं बताई गई है तो तुम यह मानोगे कि हम इसको normally view कर रहे हैं और जो reflected rays है वो उसमें angle i angle of reflection यह वला angle जो की i के equally होगा यह almost zero है मैं normally view कर रहा हूँ normally view कर रहा हूँ तो यह जो angle है i and r are very very small अगर r angle बहुत small हो गया 10 to 0 हो गया तो कौस r क्या करोगे if r is very very small 1 1 ठीक है तो data usually नहीं दिया रहता है 80-90% question में तुमें part difference 2 muti रखना होता है ठीक है तो यह part difference तुमारा आ गया एक क्यालिक दे हम approximation used frequently usually for normal viewing angle i and angle r are very small approximately 0 ठीक है तो part difference तो यानि की cos r tends to 1 this implies part difference के लिए तुमें लिख सकते हो 2 muti ठीक है तो इस थेओरी में जो final result है वो यह है मैंने भी तुमनों को इधर बताया तो था प्रीवेस पेज पर यहां लिखा है नहीं यह लिखा है यहां पर प्रीवेस पेज पर मैंने बताया तब थिन फिल्म करने जा रहे हैं अशो अशो पुत फिल्म। of thickness T is equal to 0.0011 mm appears dark when monochromatic light of lambda is equal to 5800 angstrom is incident इसको reflect कर रहा है तो हमें dark दिख रही है यानि कि reflected जो तुम्हें superposition हुआ हो कैसा हुआ destructive if it is हम पिंदाए यानि का जोड़ाना भी है पिंदा पिंदाना टिख और के रहादा जिशिए तुम्हें टिख ठाट मिशना थी रहादी है या आउदाश मुआ है अगुआ है आ सोप बाबलाल सौप का वजबड़ा है वो होता है जो जैसे तुम लोग बबलिंग वाले जो आता है ने टॉय है उस तरह सोचो कि वाइर का फ्रेम है उसमें सोप फिल्म है और उसको हम देख रहे हैं उपर से अच्छा वो तुमने फिल्म देखी है तुम्हें कलरड दिखती है नॉर्मली हम सनलाइट में देखते हैं तो कलर दिखती है तो उन कलर का भी यह रीजिन है कि अलग-अलग कलर के मैकसिमा मीनिमा अलग-अलग बनते हैं तो तुम्हें वो कलर दिखता है चलो भी हाँ पर बताओ जरा क्या करें एर लिक्विड एर तुमको क्या चाहिए कंडिशन कैसी चाहिए डिस्ट्रक्टिव तो हम पार्ट डिफरेंस बताओ कितना लिखें जेमेट्रिकल पार्ट डिफरेंस हमने निकाला है टू म्यूटी ठीक है एंगल आर निकालने के लिए इंफॉर्मेशन नहीं दिया अब इसमें तुम्हारा फर्स्ट जो है वो रिफ्लेक्शन है वहाँ पर पाई का फेज डिफरेंस हाया है यानि पार्ट डिफरेंस में कनवर्ट करोगे तो लेम्डा भाई टू का कहोगे ठीक है तो लेम्डा भाई टू का अब चाहिए माइनस कर दो या प्लस कर दो ठीक है ये हो गया पार्ट डिफरेंस नेट जेमेट्रिकल एंड रिफ्लेक्शन का पार्ट डिफरेंस ठीक है इस इकोल्स टू अब ये बताओ ये नेट तुमारा कितना रखना चाहिए डिस्ट्रक्टिव के लिए ट्वन प्लस one लैम्डा बाइ टू रखना चाहिए और्ट मुल्टिपल या एन लैम्डा रखना चाहिए डिस्ट्रक्टिव के लिए कितना रखना चाहिए ओपर वाला त्वाला पहन rég yeah अब अगर मैं ये कहूँ कि अगर मैं यहाँ पर lambda by 2 मुझे पता है कि आएगा और मैं बस exchange कर दूं condition कि destructive के लिए मैं constructive वाला रख दूं rather than कि मैं यहाँ पर lambda by 2 add करता left side में उस lambda by 2 को इधर यहाँ add नहीं किया हमने हमें पता है कि lambda by 2 आना चाहिए लेकिन उसके compensation में मैं यहाँ पर destructive के बज़ाए constructive वाला रख देता हूँ तो बात वही है कि नहीं चलो मैं करके दिखाता हूँ मैंने इधर यहाँ पर और एक चीज़ का और answer मिल जाएगा तुम्हें मैंने यहाँ पर काता कि या तो तुम lambda by 2 प्लस कर दो यहाँ मैंनस कर दो कोई फरक नहीं परता ठीक है अब यहाँ पर तुम चाह रहे हो कि destructive डिस्ट्रक्टिव के लिए तुम किस टाइप के रखोगे लेंड़ा बाइटू रखोगे थ्री लेंड़ा बाइटू रखोगे 5 लेंड़ा बाइटू रखोगे 7 लेंड़ा बाइटू ऐसे तु रखोगे ठीक है अगर तुमने यह प्लस लेंड़ा बाइटू को उधर ले गए तो क्या हो जाएगा माइनस में लेंड़ा बाइटू ले गए तो यह जीरो आ गया ठीक है यह प्लस लेंड़ा बाइटू क ठीक है तो ultimately set तो वही मिल रहे है values के ultimately जो मुझे 2μT की value मिल रही है 2μT की values में जो options मिल रहे हैं वो क्या मिल रहे है एक तुम यहाँ पर minus lambda by 2 भी रख लो तो उससे तुमें 0 भी मिल जाएगा ठीक है तो 0, 2μT की value 0, lambda, 2 lambda, 3 lambda ऐसे ही तो मिल रहा है ठीक है तो तुम पहली चीज़ lambda by 2 एड़ करो या subtract करो कोई फरक नहीं पड़ रहा है ठीक है दोनों से ही तुमें same answer मिल रहा है और दूसरा right side में तुम अगर चाहो तो इस lambda by 2 को ना रखो left side में और minima की जगे maximally condition रख दो क्योंकि दोनों exactly interchange हो जाते हैं इस lambda by 2 के phase difference की वज़े से यह जो हम यहाँ पर add कर रहे हैं इसकी वज़े से जो यहाँ पर maxima का हम normally समझते वहाँ minima मिल जाता है और जो हम यहाँ minima समझते वहाँ maxima मिल जाता है ठीक है phase reversal की वज़े से तो दोनों बाते clear हो गई बलो नहीं हुआ क्या तुम लोग ऐसे silent हो तो लग रहा है कि नहीं समझ मैं या 2μ2 प्लस 0.5 lambda is equal to मुझे destructive चाहिए destructive के लिए मुझे minus 0.5 lambda रखना है या 0.5 lambda रखना है या 1.5 lambda रखना है ऐसी तो रखना है ठीक है तो यहां से 2μ2 की क्या value आ रही है पहले वाले case से क्या आ रही है 0 आ रही है दूसरे case से क्या आ रही है lambda आ रही है फिर 2 lambda 3 lambda ऐसे आ रही है ठीक है तो मैं यह कह रहा था कि तुम directly यह काम कर सकते हो कि तुम यहां पे lambda by 2 ना रखो 2-muty के साथ जो reflection वाला lambda by 2 है उसको ना रखो और यहां पे destructive चाहिए तो constructive वाले values रख दो मैं यह कह रहा हूँ ठीक है चलो एक और कर लेते हैं ठीक है अभी पूरा नहीं हुआ है question अभी इसको करके चलो एक और कर लेते हैं film का अब question क्या पुछा था soap film का refractive index पुछा था ठीक है अब जड़ा refractive index पर आओ यह तुमारी conditions आया है कि हमारा 2μ.t की value इन में से कुछ भी हो जाए ठीक है तो यानि की हमें क्या चाहिए मू चाहिए तो मू की value क्या हो जाए पहले तो 0 हो जाए 0 तो नहीं होगी question में दिया है कि इस range में नहीं है और 0 ऐसे भी नहीं होती है ठीक है दूसरा क्या है lambda by 2t मैं उपर लिख देता हूँ मू की value क्या क्या आ रही है 0 आ रही है और lambda by 2t आ रही है 2 lambda by 2t आ रही है 3 lambda by 2t आ रही है 3 lambda by 2t आ रही है जड़ा इन में values देख लो इन में difference क्या हो रहा है कि वह यह 2 3 is change हो रहे है तो lambda by 2t पहले निकाल लो lambda by 2t का फिर twice thrice कर देंगे lambda कितना दे रहा है 5800 आगे strong ठीक है 5 8 into 10 to the power minus 8 कर दें upon यह है 11 into 10 to the power minus में बोलो mm है तो 10 to the power minus 3 हो गया और 4 0 और 10 to the power minus 7 हो जाएगा I think 1 2 3 4 और 3 ठीक है तो 10 to the power minus 7 तो यह हो गया 58 upon 11 into 10 to the power minus 1 कितना यह यह 58 upon 11 5 जा 5 point something आएगा 5 जा तो 3 3 से लगबग 3 कर लें क्या 2 something आएगा तो अभी round off कर ले रहे है ठीक अब क्या करें तो नीचे 2 नहीं होगा हाँ लेंड़ा बाइट यह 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 लेंड़ा बाइट टूटी की वैली ओ एंटू 10 to the power minus 1 that is 0.53 बड़ नीचे 2 भी दो नहीं है 11 into 10 to the power minus 1 क्या 2 नहीं है मैं तूटी की यह लेंड़ा बाइट टूटी की है क्योंकि टूटी सब में common आ रहे है तो मैं लेंड़ा बाइट टूटी निकाल रहा हूं ठीक है अब लेंड़ा बाइट टूटी 0.53 आया तो यह हुआ 0 यह हुआ 0.53 फिर अगला twice हुआ तो 0.1 sorry 1.06 और उसके आगे क्या हुगा 3 multiply करोगे तो 9 1.59 ठीक है 1.59 तो यह तो दोनों बाहर निकल गए मेरा 0.263 तो तुम 2 का फेक्टर मैंने कर बड़ कर दिया क्या मतलब लेम्डा बाइट टूटी सब में आ रहा है कि नहीं आ रहा है आ रहा है टूटी तो नीचे है तो 2 मैंने डिवाइड अच्छा चाहां क्योंकि 2 रखा नहीं है मैंने यहां 2 डिवाइड नहीं किया इसलिए अगर बड़ हो रही है ठीक है 2 डिवाइड कर दो तो यह अपॉन 2 कितना हो जाएगा लेंड़ा वाइड टूटी की वैल्यू हो जाएगी 0.263 ठीक है तो अभी इनके हाफ आफ वैल्यू हाएंगे अपॉन 2 अपॉन 2 अपॉन 2 तो अभी यहां पर भी नहीं पहुंचे है ठीक है तो यह तुम कब जाकर के 1.28 और 1.5 के बीच में पहुंचे होगे जब कितना मु 2.263 into n तुमारे हाथ में ठीक है तो n की क्या वैल्यू रखे है n की वैल्यू 5 रखनी पड़ेगी तब हमारी यह आएगी 1.318 ठीक है तो यह हमारा मु आया ठीक है 5 लेंड़ा वाई 2T पर जाकर के हमारा मु की वैल्यू आई ठीक है तो अब यहां पर तो मैं तो सब सारे कर के दिखा रहा हूं लेकिन इतना तुम्हें सब करने की जुरूत नहीं है तो एक आइडिया तो लगेगा ही लेंड़ा बाई 2T अगर 0.26 है तो डबल से नहीं मिलने वाला ट्रेपिल से नहीं मिलने वाला ही तो आइडिया है ना तो तुम अपने आप ही 45 के असपास में find minimum thickness of oil film in air that gives an interference maxima interference maxima in reflected light for lambda is equals to 5360 angstrom and mu of liquid is 1.34 क्या करना हो गाई इसमें mu to mu t is equals to part difference और part difference क्या करना है maxima चाहिए तो हम कौन सा वाला लिखें lambda by 2, 3 lambda by 2, 5 lambda by 2 ये वाले रहेंगे for maxima ठीक है अच्छा है interference maxima चाहिए ना तो वो lambda by 2 को adjust कर दिया इदर हाँ वहीं ठीक है for maxima तो यहां से हमें क्या चाहिए टीच ये ना minimum thickness तो minimum thickness के लिए कौन सा case लोगे ? lambda by 2, 3 lambda by 2, 5 lambda by 2 कौन सा लोगे ? बोलो lambda by 2 lambda by 2 तो ती आगया, lambda by 4 mu ठीक है ? calculate कर लो 5, 3, 6, 0 into 10 power minus 10 upon 4 into 1.34 ठीक है ? ये ठीकने ऐसे तो एंग्स्टरॉम में आएगी ? उसको तुम किसी suitable उसमें कर लोगे ? 5360 exactly cancel हो रहा है क्या 4 हाँ तो यह 10 पावर माइनस 7 मीटर आ गई ठीक है समझ में आ गया अच्छा हमें क्या कंडिशन लेनी है मैक्सिमा के लिए तुम क्या लगते वैसे लेम्डा और तू लेम्डा त्री लेम्डा लेते ना तो तू म्यूटी और एक वो लेम्डा भाई टू हमें पार्ट डिफरेंस उसकी वैसे लाना है जो रिफ्लेक्शन फ्रम डेंसर मीडियम हो रहा है एक डे का टॉप रे का ठीक है अब इस कंडिशन से देख लो तुम्हें क्या मिल रहा है तू म्यूटी इकोल टू उपर वाला मिल रहा है रिजल्ट ठीक है यही चीज तो मैं पिछली बार दो तीन बार पता है था कि इधर लैम्डा बाई टू ना रख करके राइट साइड में तुम दूसरा रिजल्ट यूज़ कर लो मैक्सिमा चाहिए मिनिमा वाला रिजल्ट कर लो ठीक है अगर लैम्डा बाई टू को लेफ्ट साइड में नहीं रखना है तो उसका एडजस्टमेंट यहाँ पर राइट साइड में तुम आपोजिट रिजल्ट यूज़ करके कर लो ठीक है लेकिन अगर हमें मुझे बोला रहते हिं दूस इंतैंस्टी मुझे मैक्सिमा का शाहिए कुछ इस तरह की ये तो मैक्सिमा मिनिमा की बात हो गई हूं कोई और इंतैंस्टी की बात होती तो मैं एक जैक्लिक टू продолж amusa इस्ती 서 एशुवा टू wars लेंदा ए ठीक है अच्छा नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं लॉइड मिरर वाला कॉमन जो अरेंजमेंट है उसमें कैसे होता है लॉइड मिरर अरेंजमेंट इसमें होता है कि ये मिरर है और इस मिरर के सामने यहां पर एक सोर्स पॉइंट सोर्स है अच्छा इंटर्फरेंस के लिए कंडिशन क्या होती है कि जो दो रेज से पर पुझ हो रहे हैं उनके पार डिफरेंस क्या होने चाहिए कॉंस्टेंट रहने चाहिए तो उसी के लिए यह चीज़ करी गई है सेट अब यह जो मिरर है इस मिरर से ऐसे रे आएगी और फिर ओवर रिफ्लेक्ट हो करके इधर जाएगी और एक चीज़ और होगी कि इसकी यहां पर एक इमेज बनेगी ठीक है जितना डिस्टेंस पर यह ऐसे वह इसी पर S' बन जाएगा ठीक है अब यहां पर एक तो रे जो है जाएगी डायरेक्ट सोर्स S से ठीक है और एक ही रिफ्लेक्टेड रे जा रही है इन्दों रेस का सुपर पोजिशन होगा रेस नमबर वन एन रेस नमबर टू इनके सुपर पोजिशन से हमें स् यह दो को YDSC की तरह से दिख रहा है लेकिन YDSC से इसमें similarity भी है और difference भी है similarity यह है कि अगर माल लो यह height h हो तो तो तुमारे जो small d होता है वो यहां पर क्या हो जाएगा यह स्ट में slit separation slit separation d होता है ना d हम ले लेंगे 2h पहली चीज़ ठीक है क्योंकि इधर भी h होना है तो slit separation 2h हो गया दूसरा क्या difference है difference यह है कि ray number 2 में reflection हुआ तो वहां पर एक lambda by 2 या πाई का phase reversal आ गया ठीक है reflection में phase reversal हो गया तो 1 और 2 के बीच में अब तुम 2 को ही सोचो कि 2 आ रही है s' से ठीक है अगर 2 को सोचो कि वो s' से आ रही है और 1s से आ रही है तो यह मारा d यंक्श डबल slit experiment है लेकिन 2 में पाई का phase difference आ गया है तो अब स्क्रीन पे क्या होगा हां सर आ प्रीस रिपीट कर तो कि मेरा disconnect हो गया था मुझा भी रिलाइक होगा अचा चा चा वन एं टू जो हमारी रेज है वो वन तुम्हारी s से आ रही है और 2 को तुम ऐसे इमेजन कर सकते हो कि वो s' देश से आ रही है ठीक है यंग जबलेट से एक्सपरिमेंट से हम इसको एक्वेट कर रहे है या उससे लग कंपेरिजन कर रहे है तो यहां दो slits से 2H डिस्टेंस पर है तो D slit separation हमारे यह वाईडियसी का हो गया 2H और जो रे नंबर 2 है रे नंबर 2 हम S' से मान लेते हैं आ PIDAC में हमारा यह पाई का phase difference नहीं आता है जो यहां पर reflection की वज़ए से 2 में आ गया है and because of this phase difference जो यह पाई का आ गया है इसकी वज़ए से screen पर जहां maximum मिलता वहां minimum मिलेगा और जहां minimum मिलता वहां maximum मिलेगा because of this pi ठीक है तो यह पाई क्यों है रिफ्लेक्शन हुआ ना mirror से तो reflection from harder surface from denser surface उसमें पाई का phase difference आ गया अब इसके लाबाद YDAC के सारे result यूज़ कर सकते हो जैसे YDAC में तुमने बीटा पढ़ा है ठीक है YDAC का जो result बीटा पढ़ा है वो क्या होता है बोलो ज़रा small d lambda upon capital D upon capital D capital D यहाँ पर वही हो जाएगा यह separation screen से ठीक है यह result यूज़ कर सकते हो अच्छा condition for maxima क्या लिखोगे बताओ condition for maxima part difference is equal to geometrical part difference ठीक है अगर हम देखें geometrical part difference जो होगा वो कितना आएगा तो एक पाई वाले को अगर तुम जो बीच में पाई आया उसकी वज़े से क्या तुम करोगे maxima में minima वाली condition डालोगे 2n-1 lambda by 2 ठीक है and condition for minima के लिए maxima वाली डालोगे to n lambda ठीक है geometrical part difference कहां पर कैसे construction होगा जैसे वहाँ पर होता था ये ये डेल्टा इसको डेल्टा जी बोल दे रहा हूं है डेल्टा जी ठीक है G for geometry geometrical part difference डेल्टा जी हमारा 2n-1 lambda by 2 अगर होगा तो condition for maxima because of that reflection से जो पाई ये इंट्रोडूस हो गया उसकी वज़े से ठीक है एक question इसका करेंगे सर ये को distance सेम होनी चाहिए कौनी distance सर जिस पॉइंट पर आपने पाई लिखा है अधर और दोनों सोर्स से हम हम एस येस दोनों सेम होंगी geometry है पिर difference क्यों है अच्छा difference वो दोनों से थोड़ी आया है तुम एस तुम यहां स्क्रीन पे एक पॉइंट पी ले लो ठीक है उस पी पर s से direct पहुंच रही है और दूसरी s' से पहुंच रही है s' वाले को जादा नहीं चलना पड़ेगा कितना जादा चलना पड़ेगा तो मैंने डेल्टा जी दिखाया यह डेल्टा जी जो बनाया है यह डेल्टा जी ठीक है इतना एक्ष्टा चलना पड़ रहा है s' से जाने वाले को क्योंकि स्क्रीन पर पी पॉइंट उपर की तरफ है s के फेवर में जा रहा है s को कम चलना पड़ रहा है s से जाने वाली डिरेक्ट जाने वाली ray1 को ray2 को अभी imagine करो कि s' से आ रही है तो उसको ज्यादा चलना पड़ रहा है तो यह जो geometrically उसको ज्यादा चलना पड़ रहा है वो तो है ही साथ में πाई का और phase difference हा गया है अब के सरफ ठीक है तो ydsc से similarity तो तुम उसके result यूज़ कर सकते हो difference जो चीज ydsc में maximum मिलता था वो condition यहां minima के लिए है ठीक है एक question ले लेते हैं जही कही आया हुआ question sir आप यह लेटर report कर रहे हैं हाँ कर रहे है यह देखो 30th question exactly loid mirror नहीं है बट एक mirror है ठीक है सचो कैसे होगा common sense लग जाएगा इसमें geometry लगाओ जिता भी हमने पढ़ा उससे थोड़ा सा common sense थोड़ा सा information वहां से आ जाएगी क्या कॉम क्या different आ जाएगी condition चलो अभी try करो फिर मैं बताता हूं झाल कीज़ई बताततों अ चलो बतातों सब्सक्राइब झाल लगाँ झाल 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 हो पा रहा है तुमनों से कोई help चाहे है झाल झाल तो हाँ झाल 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 बी बी बॉम्बे हाँ और बाकी किसी का निया है शिवांशू शिवांश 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 अबस्ति शिवांश निया बता आरी देर अनिशा हाँ शिवांश शिवांश अबाज नहीं आई तो अच्छा हो रहा है ना कैलक्लेशन कर रहो हो जा रहा है शिवांश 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 शिव simply तुम्हें पार्ट डिफ्रेंस देखना है और लॉइड मिरर में जो concept में रहता है था कि मिरर से reflection में πाई का फेज डिफ्रेंस या पार्ट डिफ्रेंस लेम्डा बाई टू का जाता है ठीक है वो इसमें extra use करना है बस तो पार्ट डिफ्रेंस निकालना मैंने भी बताया और वो perpendicular किता होगा length डी हो जाएगी this length is d तो अब d का use करके और यह angle कितना है थिटा है यह d length use करके तुम op निकाल सकते हो d upon cos थिटा आएगा फिर इस op का use करके oc निकाल सकते हो oc is op cos 2 थिटा है op की value हमने रख दी d upon cos थिटा into cos 2 थिटा यह हो गया तो part difference geometrical net will be part difference geometrical plus part difference due to reflection geometrical कितना है d geometrical में तुम्हें इन दोनों को add करना है op plus oc and reflection का πाई का यह part difference की बात हो रही है तो पाई नहीं बोलेंगे just a second प्लस पाई और op plus oc तुम्हें आड कर दो उपर लिखे हुए है तो d upon cos थिटा तो दोनों में है 1 plus cos 2 थिटा ठीक है plus sorry lambda by 2 part difference lambda by 2 अब इसके बाद क्या करना है delta net बस ही निकालना है part difference ही पुछा है condition for constructive तो constructive के लिए यहां पर condition क्या होगी constructive के लिए क्या होती है n lambda होती है अभी मैंने n lambda इसले लिख रहा हूँ क्योंकि right side में lambda by 2 लिखा हुआ है ठीक है n lambda में तोबरा 0 lambda lambda by जो भी केच है वो सब चीज़ें यहां पर कर सकते हो और इसके आगे देख लो 1 plus cos theta solve करो lambda by 2 को left side में ले आओ देखो करके हम n is equals to 1 करके देख रहे है भी ठीक है तो lambda minus lambda by 2 is equals to d upon cos theta into 2 cos square theta यह क्या आगया 2d upon 2d into cos theta हो गया और इधर क्या हो गया lambda by 2 हो गया तो यहां से तुम्हें क्या चीज़ें कंडिशन चीज़ें थीटा पर तो cos theta is equals to lambda by 4d आगया जो मैंने yellow किया है उन दोनों चीज़ों को combine करके यह आगया ठीक है अब तुम कोगे any equal to 1 में कैसे पता चला तो कोई बात नहीं एन equal to 2 करके देख लो कोई और option आ रहे गया एन equal to 3 करके देख लो कोई और option आ रहे गया तो उनमें से कोई नहीं मिल रहा तो यह यह अकिल option है बलो भई आगे बढ़े अब तो यहां पर बताओ कितना optics थी और कितना common sense था अप्टिक्स का क्या काम यहां पर concept ही जुआ वेव अप्टिक्स का एक यह n lambda वाला और एक यह lambda by 2 वाला ठीक है यह वेव अप्टिक्स थी बाकी सारी geometry और trigonometry थी ठीक है जब नेक्स्ट हम लेते हैं नेक्स्ट कंडिशन क्या थी हमारी नेक्स्ट सेट अप क्या था लॉइड बीर के बाद प्रिज्म फ्रेजनल प्रिज्म फ्रेजनल प्रिज्म इसमें क्या होता है कुछ ऐसा है ठीक है इस axis पर एक source हमने ऐसे रखा है ठीक है इस source से जो रेज चलेंगी वो deviate होती है ठीक है इस source से कुछ इस तरह से दो अलब अलब के लड़ पर दिखाया था एक्सेस के पास में एक्सेस से दूर ठीक है अब इसमें जो deviation होगा उससे क्या हुआ यह स्क्रीन पर ऐसे पहुची और जो ब्लू वाली रे है ब्लू वाली है ज्यादा डिस्टेंस वाली है वो भी होई रे डिफलेक्ट और वो कुछ ऐसे पहुची ठीक है तो यहां पर यह जो हमारी उपर से जो रेज हैं उनको हम अगर पीछ से एक्स्टेंड करें तो एक हमें सोर्स पता चलेगा यहां पर पहले सोर्स बना रेते हैं उसके बाद पर यह S1 कहलो ठीक है इस तरह से यहां पर S2 ठीक है और इसकी कैलकुलेशन हम यहां पर डेविएशन से कर सकते हैं कि यहां पर डेविएशन डेल्टा है तो यह जो डिस्टेंस है यह हमारा in terms of distance A and distance B distance A के terms में यह डेल्टा हो जाएगा तो हम यह कह सकते हैं कि इसको मैं d by 2 बोल दे रहाँ ठीक है और इधर d by 2 जो कि हमारा y d e c की तरह से small d हमारा हो जाए तो यहाँ पे तुम अगर देखो Δेल्टा इजी क्वेल्स टू डेल्टा इजी क्वेल्स टू डे डी बाइ टू अपन ए लिख सकते है कहा देखना है सर फिगर में एक डाउट है यहाँ पर ठाव बलो सर इसमें जो हम मतलब पहले एक बार बेंड वी रेस जब वो तो सर जब वो एसकेप कर रही है तो तब बेंड हो रहा है अच्छा अब यह ओवरॉल मैंने इफेक्ट दिखाया मैं दोनों सर्फेस पर अलग नहीं दिखा रहा है चलो यहां पर तुमारा ओवरॉल कुछ इस तरह का होता है ठीक बहुत डिटेल में नहीं जा रहे है यह बस इसलिए बता रहा हुँ कि यह फॉमूला तुम याद रख पाऊ बसौमला याद रख पाऊ इसलिए में तो यह सर लागे बता रहा हूँ अदरवाईज पूरा यह डिटेल उसका एक्स्ट्रेशन नहीं है ठीक है तो यह पार्ट डिफ्रेंस तुमा हमारे यहां पर जो इस surface से top surface से जो rays और जो नीचे से उनमें interference हो रहा है, superposition हो रहा है ठीक है? अच्छा मुझे d small d by 2 चाहिए होगा तो small d by 2 हम कैसे निकालते हैं यहां पर तो यह angle लो a, prism का angle of reflection जो होता है that is angle a तो इस delta को हम mu minus 1 into a, thin prism के लिए हमने पढ़ाता कि यह true होता है, यह ऐसे रखते हैं तो हमारा d की value आजाएगी mu minus 1 into angle a into small a upon a उपर गया और 2 और आजाएगा यहां पर twice of this ठीक है? यह d की value हो गई ठीक है? थोड़ा सा re-arrange करके लिखते हैं 2 2 a mu minus 1 into a ठीक है? उसके बाद तुम fringe width निकाल सकते हो fringe width beta is equals to lambda small d, capital d by small d ठीक है? और capital d कौन है? a plus b है ठीक है? upon small d क्या है? 2 a mu minus 1 into a है यह fringe width हो गया ठीक है? रटना नहीं है बीटा का expression बट जो मैंने उपर लिखा है part difference निकाल लिया यह तुमने अगर small d निकाल लिया इसको सोच करके तो उसके बाद सब कुछ होता जाएगा ठीक है? अब यह बहुत important चीज़े नहीं है थोड़ा सा यह सभी books में दिया रहता है और question अब जाई के देखो तो थोड़ा सा उन्होंने standard चीज़ों को थोड़ा twist करके दिया है तो जरूरी नहीं कि Fresnel by Prism वाली twisting ही आ जाए या Lloyd mirror की ही वाला ही setup आ जाए लेकिन इसमें जो तुम देख रहे हो वो हो सकता है वहां use हो जाए ठीक है इसलिए मैं करा रहा हूँ अब मैंने तुमनों को last class में वो fringe के shapes करा ही थी यादे है यादे है तो एक question उस पर भी आया हुआ है मैं अभी देखाता हूँ उसको आगे बढ़ सकते हैं लोग पेज मैं change कर सकता हूँ yes sir ओके यह question है यह 33 देखो जड़ा ओक वजया हुआ कर रहले हुआ है को अवआ हुआ है यह के के correct है झाल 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 पहला बता option A, question number A, क्या answer होगा? तो उसके लिए जड़ा बताना, दो सोर्स से होता है ना, तो सेकंड सोर्स हम किसको ले सकते हैं? पहला बताना, पहला बताना, तो सेकंड सोर्स एक सोर्स पॉइंट सोर्स और दूसरा सोर्स कैसा ले रहे हो? सर, दूसरा सोर्स मिरर के एपोजिट सैड में दे सकते हैं ना? इमेज बन जाएंगे तो मेरर के दूसरा सोर्स हो गया, तो स्क्रीन यहां पर है, तो स्क्रीन पर किस शेप की फ्रिंजेज मिलती हैं? सर, सर्कुलर एम, बाकि लोगों को पता हैं, प्लास प्लास में मैंने समझायाय था समझ में आय था, और समझ में नहीं आया था, तो याद रख लो, मैंने तुमें चार कैसिर कस्अप बताए थैं, उनमें उससे ज्यादा कुछ पूछा बी बाट तो तुम लोग कर सकते हो बहुत इजी लिए इस से डाइरेक्ट जो रहे आएगी पी पर उसकी इंटेंसिटी आई नॉट है तो जो रिफ्लेक्शन से आएगी इस से जो आएगी उसकी इंटेंसिटी कितनी लोग है उसमें 36 परसेंट दे रखा है वो यूज करने में येस फिर निकल लो आई मेक्स अपन आई मेक्स निकलना है तो ओर्डिनरी कोश्चन है बोर्ड के लाइक कोश्चन है की नहीं है बस तुमको ये समझ में आ जाए कि तुम्हें आई वन कितना आई टू कितना रखना और पूछा क्या है में आंथर शिक्स्टीन आई ने मेने में तो मैक्समा आई ना को वन बैसे स्टीन दे जाए पर्ड कर लो ये बताओ कि अगर हम एक अबजेक्ट प्लेन मिरर के सामने रखा है उसका इमेज बन रहा है तेक है मानलों वन मीटर पर रखा था अबजेक्ट मिरर से तो अबजेक्ट अन इमेज के बीच पी कितना डिस्टेंस होता है अगर अगर का मिरर से तो अबजेक्ट अन इमेज के बीच का distance कितने centimeter reduce हो गया? अगर तुमने mirror को 10 centimeter shift किया है तो 20 20 reduce हो गया और mirror को अवे 10 centimeter shift किया होता object से 20 increase हो जाता 20 increase हो जाता ये concept C के लिए लगाओ mirror को अगर तुम x centimeter shift करोगे तो object और image के बीच का distance 2 x centimeter change होता है ये concept है जो कि C में लगाओगे तुरंट आंसर रह जाएगा part difference जो maxima में आ रहा होगा पहले वाले maxima में वो part difference अगर suppose delta है ठीक है तो थोड़ा साम जब change कर रहे हैं तो अब part difference कितना हो जाए कि हमें again maxima मिल जाए part difference हमें same नहीं रखना है part difference अगर पहले delta था तो अब कितना हो जाए part difference कि again maxima मिल जाए उस delta में क्या add करोगे या subtract करोगे मैं लिखके बताओं कि समझ में आया नहीं आया पहले कुछ part difference था जिससे में maxima मिल रहा था ठीक है condition number one में part difference delta था सपोज ठीक है delta one कह देते हैं ठीक अब दूसरी condition में जब हमने mirror को shift किया तो अब मुझे delta two मिल रहा है part difference ठीक है पहला part difference maxima अगर मिल रहा है तो दूसरे में भी maxima ही मिल रहा है तो इन दोनों में कितना difference होगा delta one और delta two में लेमडा का अगर हम mirror को minimum shift करना चाहरा है तो इनमें lambda का part difference होगा delta one and delta two का जो difference होगा that will be lambda यह बात समझ में आ गई पहले जो part difference था और आप जो part difference है उनमें difference lambda का करोगे अब पहले वाले में अच्छा अगर मैं बोलूँ कि पहले minimum मिल रहा था और अब भी minimum मिल रहा है तो कितना का ये difference रखोगे अगर सबोच इस पे भी minimum मिल रहा है और इस पे भी minimum मिल रहा है और हम minimum shifting कर रहा है तो इनका difference अब क्या आएगा तो भी lambda ही आएगा ठीक है minima minima और maxima maxima difference कितना होता है lambda का ही होता है तुम सारे maxima की positions देखो यह सब इनके बीच में कितने का difference है lambda का ठीक है और minima देखो 0.5 lambda 1.5 lambda 2.5 lambda इनमें भी lambda का ही difference है ठीक है understood तो मेरे mirror की shifting से part difference में change जो आया वो lambda का है और part difference में जो अगर हमने shifting x की करी है तो 2x का change आता है किसमें जो इनके जो distance change हो रहा है ठीक है तो यह जो 2x का change आया वो lambda के equal होना चाहिए तो x should be equal to lambda by 2 तो इतने की shifting हो गई बस बुलो understood or not चलो तो सब लोगो को आगया कि नहीं आए किसे पूछना है तो repeat कर जाए और अगर पूछा होता कि पहले maxima था और अब shifting के बाद nearest minimum shifting के बाद हमें minimum मिल रहा है तो क्या करते हैं तो हम 2x equal to क्या लिखते हैं पहले maxima मिल रहा है और हाँ पहले हमें maxima मिल रहा था पीपर और फिर mirror की shifting के बाद lambda by मिनिमा मिल रहा है तो shifting जो 2x है वो कितनी होती तो वो lambda by 2 होती शांतनु समझ में आ रहा है ये सर ओके तो जो लोग silent है वो लोग आई hope समझ में आ रहा होगा नहीं आ रहा है तो फिर तुरंद पूछो ठीक है तो बताओ कैसी understanding रही तुम लोगो confidence आ रहा है विस subject में और ये mechanics की तुल्ला में ये सब chapters बहुत easy है ठीक है 11th class की mechanics में questions जो आते हैं उनमें तुम बहुत time लगाते हो exam में और result में उसमें गलतियां भी हो सकती है जबकि wave optics है, rear optics में भी थोड़ा difficult हो सकता है बट wave optics में, wave optics है, AC है, modern physics है ये सब देखने में बड़ा difficult लगते है या 11th का जो last का तुम्हारा wave है, sound wave, ये सब sound wave में तुम्हों को याद होगा, वो सब हमने standing waves करी थी, standing wave का question, calculation बहुत easy होती है, अब ये 33rd question जो है, इसमें हमारा कितना easily calculation कुछ थी नहीं, सब orally होता जा रहा है, तो ये सब chapters ऐसे हैं, जो कि तुमारे लिए marks fetching होते है, calculation easy होती है, answer तुरं अच्छा मिलता है, ठीक है, और mechanics में जो easy easy लगता है, वो ज़रूर करो, जो difficult लगता है, उसमें तुम थुड़ा सा time dependent है, कि तुम आपस कितना time है, February attempt के लिए त्यारी कर रहे हो, तो तुम उसको rotation वगरा छोड़ दो, ठीक है, work power energy के basic concept रखो, क्योंकि वो आगे mechanics में, और भ सब चीजे, इसी तरह से हमारा thermodynamics वगरा के भी question easy होते है, ठीक है, तो usually, जो chapter बच्चों को देखने में tough लगता है, generally जो एक perception अगर तुम voting करा हो बच्चों में, एक survey करा हो, तो जो tough लगता है, वो उनमें questions, बस यह कि वो concept थोड़ा सा देखने में और समझने में पहली बार के लिए मुश्किल लगते हैं, ठीक है, जैसे AC है, AC अगर तुमको समझ में आ गया, तो तुमको लगेगा, यह तो बल्कुल 10th class के बच्चों हाले question type से हो रहे हैं, होता है कि नहीं, बताओ तुम लोगों को को का, वो level पहुँचा है कि नहीं, और current electricity के जो question आएंगे, simple DC battery वो complicated होंगे, उसमें तुम्हारा easy circuit नहीं होगा, वो tough होगा, और AC में जो circuit होगा, उस सीधे-सीधे series circuit होता है, ठीक है, तो और क्या करें, यह कद को यहां पर दिख जा और question तो उसको कर लिया जाए, अब वो तुम लगा लेना, मेरे पास यह, इसमें recent बहुँचादा है, नहीं, 2018 या 2017 तक कही है, ठीक है, अब उसमें भी मुझे wave optics मिल जाए, तो थोड़ा सा मुश्किल रहता है, मैंने इसमें यह देखा, कि मैं जो concept पढ़ा रहा हूं, उस से related question मैंने select करे, ठीक है, कि वो concept clear हो जाए तुमारा, अब not necessarily कि मुझे 216 का इसमें latest दिख रहा है, बाट यह geometrical optics का question है, ठीक है, तो तुम अपना लगाओ, और फिर अगली class में तुम पूछोगा है, तुमें कोई latest question में difficulty आ रही है, ठीक है, class में concept clearing ज्यादा जरूर ही है, बाकि लगाने में तुम 2020 का लगा चलो, ठीक है, फिर अगली class में तुम लोग अब question collect करके जो भी difficult हो वो post करना group है, और फिर हम discuss करेंगे, ठीक है, time almost हो रही है, ठीक है, चलो फिर, thank you sir I am . . . . . . झाल